आज हम पढ़ेंगे Prokaryotic Cell के बारे में। कल हमने ओवरव्यू देखा था यूकैरियोटिक और Prokaryotic cells के बारे में। क्लियर? Prokaryotic cell कल ही मीनिंग बताया था। प्रो मीन्स होता है primitive. Clear? Karyotic means karyon means nucleus. On the basis of the nucleus इसका नाम रखा गया है प्रोकैरियोटिक, क्योंकि इसमें जो न्यूक्लियस होता है वो प्रिमिटिव टाइप होता है। Clear? Now we are coming to इसके अंदर क्या-क्या आता है। ये इंक्लूड करते हैं Bacteria. <clears throat> नाम पहला होता है BGA, that is the blue green algae, और इसको हम कहते हैं साइनोबैक्टीरिया। ठीक है, ये Bacteria है जो कि ब्लू कलर का है, ग्रीन पिगमेंट पाया जाता है इसमें, दैट इज द क्रोमैटोफोर। इसीलिए इसको एल्गी कैटेगरी में रखा गया है क्योंकि ये अपना भोजन खुद बनाता है, फोटोसिंथेसिस खुद करता है। क्लियर? सेकंड है पीपीएलओ। पीपीएलओ का घर का नाम देखें तो क्या है? Mycoplasma. Full form of PPO, pleuro pneumonia like organism. ठीक है, नाउ इसकी Bacteria क्या होते हैं? Bacteria very small in size होते हैं, smaller in size, we can not see with the naked eye. ठीक है, हर जगह प्रेजेंट है, हमारे पाम में, इस बोर्ड में, everywhere, but we can't see. Multiply very fast, क्योंकि इनमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। एक सेल है वो कंटिन्यूसली रेप्लिकेट होती रहती है, उसका मटेरियल डीएनए मटेरियल रेप्लिकेट होता है और नंबर ऑफ बैक्टीरियाज फॉर्म होते रहते हैं ना nano second. Clear? <clears throat> Now we are coming to the shapes of the bacteria. So bacteria में आते हैं। क्लियर? Shapes of bacteria में पहला जो Bacteria है दैट इज अ सर्कुलर, उसको हम क्या कहते हैं? कोकस। सर्कुलर। ठीक है, इसका नाम क्या होगा? कोकस।
सेकेंड आपका रॉड लाइक होता है, ठीक है, उसको कहते हैं बैसिलस। थर्ड कॉमा लाइक होगा, ठीक है, कॉमा कैसे होता है, ऐसे होता है, इसको कहते हैं विब्रियो। एक होता है स्पाइरल लाइक, इसको कहते हैं स्पाइरलम। क्लियर? कोकस में भी कई प्रकार के होते हैं, जैसे दो हो गया तो इसको हम क्या कहते हैं, डिप्लोकोकस, ठीक है, चार हो जाएंगे तो इसको कहते हैं टेट्राकोकस, ठीक। अगर ये एक लाइन में प्रेजेंट है तो इसको कहेंगे स्ट्रेप्टोकोकस, और अगर ये एक ग्रेप्स के गुच्छों जैसा है, बंचेस में प्रेजेंट है, इसको कहेंगे स्टेफाइलोकोकस। क्लियर? अब होता क्या है, जो ये <clears throat> shapes of bacteria होते हैं वो आपस में एक्सचेंजेबल होते हैं, यानी कि अगर आपका सर्कुलर है they will change into the rod like और maybe rod like change into the spirillum. तो इस नेचर को, चेंज होने के नेचर को क्या कहते हैं, pleiomorphic in nature. Bacteria क्या होते हैं, प्लियोमॉर्फिक इन नेचर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक पर्सन को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ, उसने टेस्ट करवाया, रिपोर्ट में पाया कि उसको जो इन्फेक्शन था वो किससे था, कोकस से था। डॉक्टर ने उस चीज़ की मेडिसिन दी, ठीक है, लेकिन उस पेशेंट को कोई फ़र्क नहीं हुआ उस मेडिसिन से, वो इफेक्टिव नहीं हुई। उसने डॉक्टर को उल्टा सीधा बोलना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो हुआ क्या था, डॉक्टर बढ़िया था, हुआ क्या था, वो जो कोकस bacteria था वो कन्वर्ट हो गया था अनदर फॉर्म में, that is a vibrio, ठीक है। जो मेडिसिन थी वो कोकस के लिए इफेक्टिव थी, नॉट फॉर द विब्रियो। तो यहाँ पे क्या होता है, ये एक्सचेंजेबल हो जाते हैं इनके form. Coming to the next point, that is the organization of bacteria. Organization कैसा होता है bacteria में, that is fundamentally similar.
Fundamentally similar का मतलब क्या हुआ कि सारे bacteria क्या है, यूनिसेलुलर है, तो यानी कि जो भी उनके अंदर जो भी काम होगा वो एक ही सेल के द्वारा होगा। ठीक है, इसका मतलब यही हुआ कि इनका ऑर्गेनाइजेशन सिमिलर होगा सभी bacteria में। Now coming to the next point, cell wall present. Clear? अब ये bacteria हैं तो इनमें होता क्या है, जो सेल वॉल प्रेजेंट होगी किसके होगी, outer to plasma membrane. Clear? Fluid matrix present होता है, दैट इज साइटोप्लाज्मा। यहीं पे इनकी सारी एक्टिविटीज होती हैं, that is the main arena for the activities. Clear? Nucleus present होता है बट नॉट वेल डेवलप्ड। ठीक है, no double bounded organelle is present. अब ये डबल बाउंडेड ऑर्गेनेली क्या है, यानी कि वो स्ट्रक्चर्स जो कि डबल मेम्ब्रेन होते हैं, या फर्दर स्टडी में सेल्स के ही चैप्टर में पढ़ोगे कि कौन-कौन से डबल बाउंडेड होते हैं। यहाँ पे सिर्फ हम नाम मेंशन कर दे रहे हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस होता भी है बट वेल डिफाइंड नहीं होता, उसमें मेम्ब्रेन नहीं प्रेजेंट होती है यहाँ पे, क्लियर, और प्लास्टिड्स, ठीक है, ना ही इसमें सिंगल बाउंडेड structure प्रेजेंट होता है, no single bounded organelle present, ठीक है। सिंगल बाउंडेड क्या होता है, यानी कि जिनमें सिंगल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, जैसे कि हो गया आपका ईआर मतलब endoplasmic reticulum, Golgi body, microbodies, इन सब के बारे में हम फर्दर स्टडीज करेंगे, clear, etcetera, lysosome etcetera, clear. कुछ भी इनमें प्रेजेंट नहीं होता, इनमें सिर्फ एक सेल प्रेजेंट होता है, एक ऑर्गेनेली प्रेजेंट होती है, दैट इज राइबोसोम प्रेजेंट।
अब मैंने बोला ना यहाँ पे डबल बाउंडेड ऑर्गेनेली है, ना यहाँ पे सिंगल बाउंडेड ऑर्गेनेली है, तो ये राइबोसोम्स कौन से, अ, मेम्ब्रेन की है? तो इसका, अ, जो राइबोसोम्स होता है, no membrane found, no membrane found, यानी कि विदाउट मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होती है, सिंपल स्मॉलेस्ट सेल होती है सबसे, ठीक है, स्मॉलेस्ट होता है सबसे। और जो प्रोकैरियोटिक यानी कि bacteria में जो राइबोसोम्स प्रेजेंट होता है वो होता है सेवेंटी एस। क्लियर? सेवेंटी एस की सब यूनिट क्या होंगी? थर्टी एस और फिफ्टी एस। ये बाद में बताएंगे कि ये क्यों है, ठीक है। मैकेनिज्म होता है, इनको एड ऑन करने की कोशिश मत करना, एड ऑन नहीं है सेवेंटी एस, इसका मैकेनिज्म होके इसकी सब यूनिट में डिवाइड होते हैं। Clear? Now coming to the next point, साथ साथ ही नोट डाउन करते रहा करो, बेटर है ना, लिख लिख के याद भी हो जाता है। यहाँ पे क्या होता है, <clears throat> नो सेंट्रियोल और centrosome present, no centrosome and centriole, यानी कि ये भी इसमें एब्सेंट होता है। क्लियर? यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, ठीक, जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होगा लेकिन कैसा होगा? नेकेड होगा। नेकेड का मतलब यहाँ क्या है? No histone protein. Clear? Histone protein का काम क्या होता है? अब ये हिस्टोन प्रोटीन कहाँ से आई? जो हमारा डीएनए होता है, हायर एनिमल का डीएनए होता है, उसकी लेंथ बहुत होती है, टू टू फोर मीटर होती है, ठीक है। लेकिन जो आपका प्रोकैरियोटिक है, that is a bacteria, very small होता है, तो उतना लंबा डीएनए नहीं होता, तो उनको histone protein packaging of DNA में हेल्प करता है। तो यहाँ पे क्योंकि डीएनए स्मॉल है, सेल स्मॉल है, इसलिए यहाँ पे कोई नीड नहीं होती हिस्टोन प्रोटीन की। जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो आपका सर्कुलर होता है और डबल स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। इसको शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं डीएस, डीएनए, ठीक है। डीएनए होता है डबल स्टैंडर्ड, लाइक इस टाइप का। लेकिन जो हम में होता है, हमें कैसा पाया जाता है? हमें डीएनए ऐसा पाया जाता है जिसको हम कहते हैं लीनियर। इसीलिए यहाँ पे हिस्टोन, हमें हिस्टोन प्रोटीन की ज़रूरत होती है, यूकैरियोट्स में हिस्टोन प्रोटीन की ज़रूरत होती है क्योंकि यहाँ पे डीएनए की लेंथ ज़्यादा है, उसको छोटी सी सेल में लग, अ, प्रेजेंट होने के लिए पैकेजिंग की ज़रूरत होती है। क्लियर?
और ये जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो स्कैटर्ड होता है साइटोप्लाज्मा में, कोई मेम्ब्रेन में स्ट्रक्चर नहीं होता है इसका, न्यूक्लियोलस वगैरह में प्रेजेंट नहीं होता क्योंकि, तो स्कैटर्ड होता है आपका यहाँ पे। Clear? Coming to the typical bacterial cell, bacteria, bacterial कर लो, ठीक है। इसकी सेल के हम ड्रॉ करते हैं, प्रोकैरियोटिक हो या यूकैरियोटिक हो, क्या प्रेजेंट होगा? Plasma membrane. Clear? Plasma membrane के बाहर क्या प्रेजेंट होता है? ये क्या प्रेजेंट है? ये आपकी है सेल वॉल। क्लियर? इस सेल वॉल के बाहर भी एक कवरिंग होती है, ठीक है, जो मेनली कार्बोहाइड्रेट म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स की बनी होती है, दैट इज द ग्लाइकोकैलिक्स। क्योंकि भाई Bacteria है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जब इनको किसी होस्ट सेल में रहना है तो उनको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, इसीलिए इनके पास एक एक्स्ट्रा लेयर होती है, दैट इज द ग्लाइकोकैलिक्स। इन तीनों को मिला के हम क्या कहेंगे? Cell envelope. क्लियर? अब क्या होता है, इसकी जो प्लाज्मा, सॉरी हाँ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो कहीं कहीं से फोल्ड होती है, ठीक है, इस टाइप से, और एक स्ट्रक्चर बनाती है जिसको हम कहते हैं मीजोसोम। क्लियर? मीजोसोम क्या होता है, इसका फंक्शन क्या होता है? मीजोसोम जो हमारी यूकैरियोटिक सेल होती है उसके माइटोकॉन्ड्रिया की तरह वर्क करती है। माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या होता है? एनर्जी प्रोवाइड करना, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है, फर्स्ट फंक्शन। सेकंड हो गया सिक्रीशन ऑफ एंजाइम, एंजाइम का सिक्रीशन करता है, ठीक है। फोल्डिंग का मतलब क्या होता है, जब हम <clears throat> नोकिया का मोबाइल में आपने देखा होगा एक गेम होता था सांप वाला, है ना, तो उसमें जब <clears throat> हम पॉइंट्स पाते रहते थे तो ये लंबा होता जाता था सांप, और हम आउट ना हो उस चक्कर में क्या करते थे, सांप को, को फोल्ड कर करके उस पॉइंट्स को पाते थे। तो <clears throat> उसको फोल्ड करने का मकसद क्या था हमारा, कि उसका सरफेस एरिया बढ़ जाए। तो ये क्या करता है, सरफेस एरिया Bacteria का इंक्रीज करता है मीजोसोम। क्लियर? और एक लास्ट काम होता है, सेल वॉल की फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है। क्लियर?
अब यहाँ पे मैंने बोला था कैसा डीएनए प्रेजेंट होता है, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए, इसको हम कहते हैं न्यूक्लियोइड या जीनोफोर। ये आपका क्या है, मेन जीनोम है। क्लियर? यानी कि ये क्या है, डबल स्टैंडर्ड डीएनए। ये typical bacterial cell में है, किसी किसी में चेंज भी हो सकता है। इसके अलावा कुछ bacteria में एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल्स प्रेजेंट होता है, that is the extra chromosomal DNA. ठीक है, ये आपका मेन है, ये रेप्लिकेट करता है। इस प्लाज्मिड का काम क्या होता है, ये रेजिस्टेंट होता है एंटीबायोटिक्स में। कुछ bacteria होते हैं जैसे पेनिसिलिन है, ठीक है, पेनिसिलिन है, एक माइकोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल एब्सेंट होती है, ठीक है, तो वहाँ पे हमारा पेनिसिलिन काम नहीं करता, ठीक है, जो एंटीबायोटिक है, फर्स्ट एंटीबायोटिक जो डिस्कवर की गई थी। और जो प्लाज्मिड है कुछ bacteria में प्रेजेंट होता है, ये भी क्या होता है, रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक होता है। ऐसा नहीं है कि अगर हमें प्लाज्मिड वाला bacteria अगर हमें इन्फेक्ट करेगा तो हम मर जाएंगे, उसके लिए भी अलग कोई मेडिसिन होगी। पर्टिकुलर जो कॉमन एंटीबायोटिक होते हैं वो इनके लिए यूजफुल नहीं होते हैं। क्लियर? <clears throat> यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, एमआरएनए प्रेजेंट होता है, और इसके ऊपर क्या लगे होते हैं, राइबोसोम्स लगे होते हैं। एक चीज और, यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन से ही स्टिक किए हुए क्या लगे होते हैं, सेवेंटी एस राइबोसोम्स। ठीक है, इन राइबोसोम्स का क्या काम होता है, राइबोसोम्स को प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं, यानी कि सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन करता है। क्लियर? <clears throat> इसके अंदर हमारा साइटोप्लाज्मा हो गया और कुछ इंक्लूजन्स बॉडी प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं, कुछ इंक्लूजन बॉडीज प्रेजेंट होती हैं। <clears throat> अब <clears throat> इतने structure present हो गए। <clears throat> नाउ क्वेश्चन अराइज होता है, भाई ये मूवमेंट कैसे करते हैं, ठीक है, ये होस्ट सेल से चिपकते कैसे हैं और ये रेप्लिकेट कैसे करते हैं। तो क्या होता है, इनके पास इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन से लगे हुए छोटे-छोटे क्या होते हैं, ये पिल्लाई प्रेजेंट होते हैं, इनको हम कहते हैं पिलाई। ये मोटिलिटी में कोई हेल्प नहीं करते, यानी कि मूवमेंट में कोई हेल्प नहीं करते। इनका काम क्या होता है, रेप्लिकेट करना, रिप्रोडक्शन करने में, मेटिंग करने में हेल्प करते हैं। क्लियर? जब आप bacteria का चैप्टर पढ़ोगे तो उसमें पढ़ोगे कि bacteria रिप्रोड्यूस होते हैं बाय कॉन्जुगेशन, ट्रांसजेक्शन, ट्रांसडक्शन। ठीक है, और ट्रांसफ्यूज़न द्वारा। तो ये कॉन्जुगेशन में हेल्प करते हैं, रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं bacteria के। और एक लॉन्ग स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं लाइक दिस, दिख नहीं रहा ना, ठीक है। ये आपके क्या हो गए, ये जो पिलाई होते हैं वो पिलिन प्रोटीन से बने होते हैं, क्लियर। और जो आपकी जो फ्लैजिला होते हैं लॉन्ग, वो किससे बने होते हैं, ये आपका फ्लैजिला हो गया, ये फ्लैजिलिन प्रोटीन से बने होते हैं। इनका काम में काम होता है मूवमेंट करना, मोटाइल इन नेचर होते हैं, क्लियर। एक और स्मॉल स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं इनकी सरफेस पे, वेरी ब्रिसल लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, छोटे छोटे पूरी बॉडी सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं। इनको हम कहते हैं फिम्ब्री। इनका काम क्या होता है फिम्ब्री का, ब्रिसल लाइक होते हैं, sprouting out of the growth, ठीक है। इनका काम होता है होस्ट सेल से अटैच होने का, क्लियर। <clears throat> आई थिंक क्लियर हो गया होगा। एक बार फिर देखते हैं इसको, रिवीजन करते हैं। मेन Bacterial cell है आपकी, that is the three layer glycocalyx. हाँ, एक चीज और, जो ग्लाइकोकैलिक्स होती है टू टाइप की होती है, स्लाइम लेयर और कैप्सूल में होती है, ठीक है, अलग अलग एक साथ नहीं। तो थ्री लेयर्स हो गई। अभी बताते क्या होता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, साइड सेल वॉल नहीं लिखी, हाँ, cell wall number one, number two, number three. यह आपकी थ्री क्या हो गई, cell envelope हो गई, ठीक है। इस ग्लाइकोकैलिक्स में क्या होता है, स्लाइम लेयर होता है या फिर कैप्सूल होगा, टू टाइप के प्रेजेंट होते हैं ग्लाइकोकैलिक्स भी। स्लाइम लेयर में क्या होता है, जो इनकी लेयर्स होती हैं वो लूजली पैक्ड होती हैं, ठीक है, ये ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता और इसमें हमारे एंटीबायोटिक बहुत अच्छे से असर करते हैं। कैप्सूल क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है कैप्सूल है, तो ये रिजिड होता है और एकदम अपने आप को हाइड करता है हमारे इम्यून सिस्टम्स में। हमारा इम्यून सिस्टम में क्या होता है, डब्ल्यू बी सीज होती हैं जो कि इन बाहर बैक्टीरियल या फॉरेन बॉडीज़ को किल करने आती हैं, तो ये उनसे अपने आप को छिपा लेते हैं, हाइड कर लेते हैं, क्लियर। फिर आते हैं मीसोसोम में। Mesosome as like the eukaryotic mitochondria होता है। दूसरा फंक्शन हो गया सिक्रीशन ऑफ द एंजाइम, ठीक है, सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है, सेल वॉल की फॉर्मेशन में हेल्प करता है, ठीक है। नाउ यहाँ पे double standard circular DNA present होता है जो कि मेन जीनोमिक स्ट्रक्चर है, प्लाज्मिड एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। <clears throat> एमआरएनए प्रेजेंट होगा और बाहर आउटर स्ट्रक्चर्स में फिम्ब्री, पिलाई और फ्लैजिला प्रेजेंट होगा, क्लियर। और सेवेंटी एस राइबोसोम जो कि प्रोटीन फैक्ट्री जिसे कहते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस का फॉर्मेशन करता है। फिम्ब्री का काम हो गया आपका अटैच होना होस्ट सेल से, हमारी बॉडी से।
क्लियर? <clears throat> पिलाई का काम क्या हो गया? रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है, कॉन्जुगेटेड करने में हेल्प करता है। फ्लैजिला का काम हो गया मूवमेंट में। Clear? Thank you. Like and subscribe my channel. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें।